Good morning to all. Previous class में हमने क्या डिस्कस किया था? स्ट्रेन और स्प्रेन। आज हम क्या पढ़ेंगे? अर्थराइटिस। अर्थराइटिस संधि शोथ, जिसको हम संधि शोथ भी बोलते हैं, अर्थराइटिस। अर्थराइटिस क्या होता है? अर्थराइटिस जोड़ का विकार है जिसमें जोड़ का प्रदाह होता है तथा एक या अधिक जोड़ प्रभावित हो सकते हैं। अर्थराइटिस की मुख्य समस्या जोड़ों में दर्द है। अर्थराइटिस अनेक प्रकार की होती हैं। सो अर्थराइटिस क्या होता है? जो इन्फ्लामेशन हो जाता है जोड़ का, जॉइंट्स का इन्फ्लामेशन जो होता है, इन्फेक्शन हो जाता है जोड़ों में, उसको क्या बोलते हैं? अर्थराइटिस। तथा एक या अधिक, इसमें एक या अधिक जॉइंट्स प्रभावित होते हैं जिसके कारण से इन्फेक्शन हो जाते हैं, उसको क्या बोलेंगे हम? अर्थराइटिस। ये बहुत सारे टाइप्स के होते हैं। जैसे फर्स्ट है ऑस्टियोआर्थराइटिस। यह जोड़ में चोट, संक्रमण तथा अधिक उम्र के कारण होती है। ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या होता है? ये मुख्यतः जोड़ों की हड्डियों के बीच रहने वाली आर्टिकुलेज कार्टिलेज को नुकसान देता है। मतलब जोड़ों के बीच जिसको जो ज्वाइंट करता है आर्टिकुलेज, आर्टिकुलेशन मतलब ज्वाइंट करना, तो जो ज्वाइंट करता है उसी में यही ये प्रभावित हो जाता है, जिसके वजह से इसमें इन्फेक्शन हो जाता है और चोट लग जाती है जोड़ों में। नेक्स्ट है रूमेटाइड अर्थराइटिस। यह व्यक्ति के प्रतिरक्षा तंत्र में गड़बड़ी के कारण होता है। रूमेटाइड अर्थराइटिस क्या होता है? जो इससे जो मतलब इसमें जोड़े तो प्रभावित होंगे, जॉइंट्स प्रभावित होंगे, पर इसके साथ साथ हमारे शरीर की त्वचा, तंत्र या हार्ट, ये सब भी इससे बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। उसको क्या बोलते हैं? रूमेटाइड अर्थराइटिस। इसमें इम्यून सिस्टम वीक होने के कारण ये इन्फेक्शन हो जाता है। नेक्स्ट है सेप्टिक। यह शरीर में जीवाणुओं की उपस्थिति से होती है। सेप्टिक मीन्स इन्फेक्शन। तो जब किसी का एक्सीडेंट हो जाता है तो ऐसे इंजरी लग जाएगा तो ऐसे पेशेंट्स को सेप्टिक अर्थराइटिस हो सकता है। नेक्स्ट है गाउट। यह जोड़ों में यूरिक एसिड के जमाव से होती है। मतलब जब यूरिक एसिड बढ़ने लगता है तो वो जम जाता है शरीर में, तो उसके वजह से क्या हो जाता है? गाउट अर्थराइटिस। नेक्स्ट है कारण। नेक्स्ट है कारण। फर्स्ट है जीन संबंधी विकार। कोई भी जीन में एबनॉर्मेलिटीज़ होती है पर्सन के तब हो सकता है। मेटाबॉलिक गड़बड़ियाँ, अगर डायबिटीज़ है तो हो सकता है। नेक्स्ट है हाइपरटेंशन, उच्च रक्तचाप के कारण। नेक्स्ट है एनीमिया, अगर ब्लड में कमी है तो भी जोड़ों जोड़ों में इन्फेक्शन हो सकते हैं। ओबेसिटी, अगर कोई पेशेंट बहुत ज़्यादा मोटा है तो उसको भी ये हो सकता है। वृक्क की बीमारियाँ अगर हों पर्सन को तब भी अर्थराइटिस होने की संभावना है। नेक्स्ट है लक्षण एवं चिन्ह। फर्स्ट क्या होगा, लक्षण क्या दिखेंगे? जोड़ों में दर्द, जो जॉइंट्स होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा ही पेन होगा। नेक्स्ट है सूजन, एकदम स्वेलिंग हो जाएगी। नेक्स्ट है जोड़ों में कठोरता, मतलब जब पेशेंट चलेंगे तो चल नहीं पाएंगे, बहुत ज़्यादा उनको भारीपन लगेगा।
नेक्स्ट है वज़न में कमी, वज़न में कमी हो जाएगी। नेक्स्ट ज्वर, फीवर आ सकता है, इन्फेक्शन है इसलिए। नेक्स्ट है थकान, पेशेंट को बहुत थकान जैसा लगेगा। अनिद्रा, पेशेंट की नींद नहीं पूरी होगी। टेंडरनेस मीन टेंडरनेस मीन्स क्या होता है, जब भी अगर टच करेंगे तो उसमें पेन उत्पन्न होगा।